आपके पाठ्यक्रम में सम्मिलित अनिवार्य हिंदी की जो पुस्तक है उसका नाम है गद्य प्रभा और यह कला, विज्ञान और वाणिज्य वर्ग के जो विद्यार्थी हैं उन सभी के प्रथम वर्ष में अनिवार्य रूप से सम्मिलित की गई है। यानी कि जो आपके प्रयोजनमूलक हिंदी है या हिंदी अनिवार्य है, जो तीनों ही संकाय के विद्यार्थियों के लिए आवश्यक है अनिवार्य रूप से पास करना, तो उसमें ये पुस्तक आपके चलती है और इस पुस्तक का नाम है गद्य प्रभा। अगर आपसे ये जो पुस्तक है गद्य प्रभा, इनके संपादक का नाम अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या लिखेंगे उसमें? डॉक्टर राजेश अनुपम। इस प्रकार के प्रश्न भी पूछे जाते हैं कि पुस्तक पुस्तक के संपादक का या पुस्तक के रचनाकार का नाम आपसे पूछा जा सकता है। तो आगे हम देखते हैं इस पुस्तक में कौन-कौन से निबंध हैं, कहानियाँ हैं, रेखाचित्र हैं और उन कहानी, रेखाचित्र और निबंध जो भी अलग-अलग विधाएँ हैं उनके रचनाकार कौन हैं। ये जो रचनाकार वाले प्रश्न हैं, ये छोटे प्रश्न जो आपसे पूछे जाते हैं एक नंबर या दो नंबर के, वो सारे ही प्रश्न हैं। तो वो सारे प्रश्न आपके यहाँ पर जो अनुक्रमणिका दी हुई है इसको ध्यान से देखते हुए इसको अपने रजिस्टर में अगर आप उतार लेंगे तो यहाँ से आपके आ, कुछ प्रश्न या फिर हम कह सकते हैं कि जो छोटे प्रश्न हैं वो आपके तैयार हो सकते हैं। तो सबसे पहला हमारे पास यहाँ पर जो अध्याय है वो है एक दुराशा, जो कि बालमुकुंदगुप्त द्वारा लिखा गया एक मार्मिक निबंध है। दूसरा है शिरीष के फूल, ये आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखा गया ललित निबंध है। अगला है हरी हरी धूप और लाचार क्रोध, ये किसके द्वारा लिखा गया है? कुबेरनाथ राय द्वारा। तो ये जो हरी हरी धूप और लाचार क्रोध है ये भी आपके क्या है? निबंध की श्रेणी में आता है। अगला है आपके सिस्तरकावास्ते, ये महादेवीवर्मा द्वारा लिखा गया रेखा चित्र है। इसके आगे आता है पाँचवें नंबर का जो अध्याय है महाराजपुर से ग्वाली घाट जबलपुर, जो कि अमृत लाल वेगड़ का सौंदर्य की नदी नर्मदा जो यात्रा वृत्तांत है उनका, उससे लिया गया है। महाराजपुर से ग्वालरी घाट जबलपुर अमृतलाल वेगड़ का यात्रा वृत्तांत है, कौन सा? सौंदर्य की नदी नर्मदा, उससे लिया गया है। तो अगर आपसे ये पूछे कि अमृतलाल वेगड़ के द्वारा लिखा गया कौन सा यात्रा वृत्तांत का अंश आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, तो हम क्या लिखेंगे? महाराजपुर से ग्वालरी घाट जबलपुर। अगला देखिए, इंस्पेक्टरमातादीनचांदपर, ये हरिशंकर परसाई का व्यंग्य निबंध है। अगला है उजालेकेमुसाहिब, ये विजयदानदेथा द्वारा लिखा गया। तो ये क्या है? कहानी विधा की रचना, यानी कि उजालेकेमुसाहिब विजयदानदेथा की कहानी है। अगला है मैंऔरमैं, ये कन्हैयालालमिश्रप्रभाकर का एक प्रेरक लेख है। अगला है ब्रह्मांड को टटोलता सुपर जीनियस, ये क्या है? दिनेश रावत इसके रचनाकार हैं और ये एक लेख है। अगला है आपका बलवंत से भिड़ंत और इसके रचनाकार कौन है? महात्मा गांधी। तो बलवंत से भिड़ंत महात्मा गांधी की आत्मकथा का एक अंश है और उसी यानी कि चौथा अंश है आत्मकथा का और उसी से लिया गया है। इसका शीर्षक भी वहीं से लिया गया है। तो इस प्रकार से हम देखें तो आपकी जो गद्य प्रभा है इसमें कुल मिलाकर दस अध्याय हैं और उन दस अध्यायों के नाम, उन अध्यायों के रचनाकारों के नाम और वो रचनाएं किस विधा की हैं, यदि आप इनको अपनी रजिस्टर में नोट डाउन कर लेंगे तो आपके जो छोटे प्रश्न हैं वो यहाँ से तैयार हो जाएंगे।